देखिए, ये बात हम आपको पहले भी बता चुके हैं कि भारत की ज़्यादा से ज़्यादा कंपनियां अब ये कोशिश कर रही हैं कि जितना भी मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है उसको डोमेस्टिकली किया जा सके। ऐसा इसलिए कि भारत सरकार इस समय बहुत ज़्यादा ध्यान दे रही है उन सभी कंपनीज पे जो कंप्लीट प्रोडक्ट या फिर सेमी कंप्लीट प्रोडक्ट चाइना या फिर दूसरे देशों से इंपोर्ट करती है। और रिसेंटली भारत सरकार ने लाइसेंस रूल अप्लाई किया है, जहां इंडियन गवर्नमेंट लगातार इस रूल को और भी मल्टीपल सेक्टर में लगाने की तैयारी में है ताकि भारत के अंदर लोकल मैन्युफैक्चरिंग बड़े स्केल पर की जा सके, क्योंकि अर्थव्यवस्था को अगर आगे बढ़ाना है तो यही इस समय सबसे बड़ा सॉल्यूशन है। और आज इसी से जुड़ी हुई काफी बड़ी खबर सामने निकल के आई है, जिसका इस्तेमाल हम अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में जरूर करते हैं। तो आइए इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं। बस हमें सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों, आप में से लगभग सभी लोगों ने boAt कंपनी का नाम जरूर सुना होगा, जो खासकर टी डब्ल्यू एस सेक्टर में काम करती है, और जिन्होंने अभी तक नहीं सुना था उन्होंने शार्क टैंक इंडिया के माध्यम से सुन लिया होगा। Aman Gupta इसके फाउंडर हैं। बट इंटरेस्टिंग चीज ये है कि कंपनी ने अपनी जो डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग है वहां पर 70% तक के मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस को डोमेस्टिकली करना शुरू कर दिया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक रिसेंटली हुए D2C Summit 4.0 event के दौरान boAt के co-founder Aman Gupta ने खुलासा किया और उन्होंने कहा कि 2023 में कंपनी की जो भी मैन्युफैक्चरिंग की जा रही है उसका 70% अब भारत में ही निर्मित किया जाएगा। और ये काफी ज्यादा और बड़ा initiative है, because आपसे सिर्फ दो साल पहले boAt का जो टोटल प्रोडक्शन था वो सिर्फ 10% भारत के अंदर किया जाता था और 90% चाइना और वियतनाम में मैन्युफैक्चर होकर के boAt का टैग लगा करके भारत के अंदर बेचा जा रहा था, जिसमें वियतनाम का कंट्रीब्यूशन सिर्फ 1% है, यानी कि 89% कंट्रीब्यूशन सिर्फ चाइना का था। और उसी समय boAt ने अनाउंसमेंट की थी कि हम 2024 तक अपने टोटल मैन्युफैक्चरिंग का 40% हिस्सा डोमेस्टिकली कर देंगे, लेकिन अब बताया जा रहा है कि 2023 में ही इस अचीवमेंट को कंप्लीट कर लिया जाए कि हम अपने टोटल प्रोडक्शन का करीब 70% हिस्सा भारत में ही तैयार करें। जिसको लेकर के कंपनी ने एक और बहुत बड़ा स्टेप लिया था, जहां पर इन्होंने भारतीय कंपनी डिक्सन टेक्नोलॉजीज के साथ में 50-50% के ज्वाइंट वेंचर को भी, ताकि वो भारत के अंदर अपनी इस मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस को बड़े स्केल पर शुरू कर पाए। और डिक्सन टेक्नोलॉजीज आप सभी जानते होंगे भारत की वो कंपनी है जो दुनिया के अलग अलग कंपनीज को इन्वाइट करती है, अपनी यूनिट्स देती है ताकि वो यहाँ पर प्रोडक्शन कर पाए। आज कंपनी के पास 16 से भी ज्यादा बड़े पार्टनर्स हैं, जिसमें चाइनीज, जापानीज, कोरियन कंपनीज शामिल हैं। और टीडब्ल्यूएस सेक्टर में boAt कंपनी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि 2023 के क्वार्टर टू के अंदर इनके पास भारत के मार्केट का करीब 35.4% हिस्सा था और 2022 के क्वार्टर टू में यह हिस्सा 42% था। अभी इनका मार्केट शेयर थोड़ा सा नीचे गया है, लेकिन और भी नए नए इंडियन ब्रांड्स उभर कर सामने आए हैं। और यहाँ पर इंटरेस्टिंग चीज ये है कि भारत के टीडब्ल्यूएस सेक्टर में चाइनीज कंपनीज की हिस्सेदारी सिर्फ 13 से 15% के आसपास है। यदि आप डेटा के मुताबिक देखें तो भारतीय कंपनी इस सेक्टर में काफी तेजी से डोमिनेट कर रही हैं और, और जैसे जैसे चीजें डोमेस्टिकली मैन्युफैक्चर होना शुरू होती हैं, भारत के पूरे टीडब्ल्यूएस मार्केट पर भारतीय कंपनियों का ही कब्जा होगा। और यही सही तरीका है कि हमें शुरुआत सहारा लेकर के करना चाहिए, लेकिन सही समय आने पर सहारा छोड़ देना चाहिए। आपके हिसाब से ये तरीका सही है या फिर नहीं, कमेंट बॉक्स में यस और नो आंसर जरूर कीजिएगा। भारत के ऐसे ही यूजफुल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।